दोस्तो इस वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आप खाते हैं तो आपका पेट भरेगा ही साथ ही मन और जुबान भी खुश हो जाएंगे। जो खुन की कमी को पूरा करता है। जोडों के दर्द का निदान अगर आपके जोडों में दर्द होता है तो आपको रोटी जरूर खाने चाहिए। रोटी खाने से हमें प्रोटीन और केल्शियम मिलता है जिससे हमारी मसल्स मसबूत होती है। इससे जोडों के दर्द का निदान होता है। ब्लड प्रेशर का नियंत्रण रोटी में पोटेशियम होता है ये पोटेशियम ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। इसलिए हर दिन प्रतीक व्यक्ति को एक रोटी जरूर खाने चाहिए। पत्री, अगर आपके पेट में पत्री हो गई है, तो आपको गेहूं के आठी के रोटी खाने शुरू कर देने चाहिए, रोटी में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, इस से पत्री होने के संभावना कम होती है. ब्रेस्ट कैंसर, आज कल ब्रेस्ट कैंसर के मरीज बढ़ते चले जा रहे हैं, और इसका एक बड़ा कार हमारे खान पान में बदलाव है, बसलन जहां पहले हम रोज एक रोटी या चार रोटी खाते थे, वहीं आज हम एक बिज़ा रोज खाना प्रफर करते हैं, यही वज़ को नियंतरित करते हैं, पाचन शक्ति को बढ़ाना, रोटी में कार्बोहाइडरेट और फाइबर होता है, जससे हमारी पाचन शक्ति मजबूत होती है, तो दोस्तों इस वीडियो में आपने जाना कि रोटी खाना क्यों जरूरी है, अगर आप यह चाते हैं कि रोटी के फा सब्सक्राइब करें, धन्यवाद